Israel ने एक बार फिर लेबनान में हिजबुल्लाह के मिलिट्री स्ट्रक्चर्स को टारगेट करने का दावा किया है। इजराइल ने कहा कि हर घर को हथियार डिपो जैसा बनाया। लेबनान की जमीन अब भी बारूद उगल रही है। हर जगह सिर्फ धमाकों का शोर है। इजराइल का जेट आता है, फिर बम दाग कर लौट जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हमले की धार सोमवार से कम है, लेकिन अटैक जारी है। इस बार बालबेक, टालिया और शमस्तर इलाके में आईडीएफ ने हवाई हमलों को अंजाम दिया। लेबनान की स्टेट मीडिया ने दावा किया कि जेजीन के पास कई बम धमाके किए गए। खासकर जेजीन और मार्जियन को जोड़ने वाले पुल को निशाना बनाया गया। इस दौरान सोमवार को हमले का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें मारिया इंटरनेशनल के एडिटर लाइव ब्रॉडकास्ट के दौरान इजरायली हमले में घायल हो गए। दूसरी तरफ लोग अभी दहशत में हैं, वो घर लौटने को राजी नहीं, इसीलिए सड़कों पर हजारों गाड़ियां नजर आईं। लोग साउथ लेबनान से किसी भी कीमत पर निकलना चाहते हैं। ऐसा इसलिए भी क्योंकि सोमवार को इजरायली हमले में करीब 500 लोगों की मौत हुई। इजरायल ने हिजबुल्लाह के 1600 से ज्यादा मिलिट्री टारगेट्स पर 2000 से ज्यादा बम गिराए। नेतन्याहू ने कहा कि इजरायल की जंग हिजबुल्लाह से है, लेबनान की जनता से नहीं।
For too long, Hezbollah has been using you as human shields. It placed rockets in your living rooms and missiles in your garage.
Israeli सेना ने दावा किया कि वो एक दिन में 3000 बम गिरा सकती है, यानी अभी वो अपनी पूरी क्षमता का सिर्फ 70% ही इस्तेमाल कर रही है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।